हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Patna high court की वैकेंसीज़ के बारे में। ये जो आई है, इसके क्या मिनिमम क्वालिफिकेशन है, क्या Strategy हमें अपनानी चाहिए ताकि इसमें हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो आइए देखते हैं क्या क्या दिया गया है। तो बात करते हैं सबसे पहले Patna high court stenographer की पोस्टें। ठीक है, ये जो फॉर्म भरा जा रहा है वो आठ मार्च से भरा जा रहा है। ठीक है, और इस फॉर्म की जो लास्ट डेट है वो उनतीस मार्च है। ठीक, और इसमें जनरल ओबीसी और एससी की, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की जो फीस रखी गई है वो हज़ार रुपये रखी गई है। एससी, एसटी और ओएच की जो फीस रखी गई है वो पाँच सौ रुपये रखी गई है। मिनिमम एज जो रखा गया वो 18 साल और मैक्सिमम एज सैंतीस साल, ये है मेल कैंडिडेट के लिए। और बात करते हैं फीमेल के लिए तो मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 40 साल। ठीक है, ये हो गया फीमेल के लिए। आप एक बार इसको देख लीजिए सही से। ठीक है दोस्तों, तो आपने देख लिया होगा। ठीक, ये हो गया एज की बात कर ली है। अब बात करते हैं क्या इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन दिया गया है। तो स्टेनोग्रा stenographer की पोस्ट है, टोटल जो पोस्टें दी गई हैं वो एक सौ उनतीस पोस्टें दी गई हैं। ठीक, ये देखिए, और इसमें जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो टेन प्लस टू होना चाहिए आपका exam in recognise board of India, किसी से भी से होना चाहिए, इंडिया से। ठीक है, English shorthand and English. ठीक, अच्छा, टाइपिंग सर्टिफिकेट, आपका टाइपिंग सर्टिफिकेट मैंडेटरी है। ठीक है, सिक्स मंथ कंप्यूटर डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए आपका छः महीने का। ठीक है, अच्छा, इंग्लिश शॉर्ट हैंड अस्सी वर्ड पर मिनट, आपकी जो स्पीड होनी चाहिए वो अस्सी वर्ड पर मिनट। ठीक है, अब बात करते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन, जो सिलेक्शन होगा कैसे। ठीक, क्या इसमें जो रिटन टेस्ट लिया जाएगा सबसे पहली बात, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे आपके, बेस्ड ऑन ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा, जो क्वेश्चन आएंगे वो ऑब्जेक्टिव टेस्ट टाइप में होंगे, followed by English shorthand computer. ठीक है, and typing test with speed of 80 word per minute. ठीक है, फॉर 320 वर्ड्स ओनली, 320 वर्ड ही आपको टाइप करने हैं, at the rate of 80 word per minute for 4 minutes. ठीक है, and and fifteen minutes for इस ट्रांसक्रिप्शंस, पंद्रह मिनट दिया जाएगा ट्रांसक्रिप्शंस के लिए। ठीक है, along with seven minutes for revision. जब आप ट्रांसक्रिप्शन कर लेंगे तो सात मिनट दिया जाएगा कि आप अपने जो आपने टाइप किया उसको दोहरा लीजिए, कहीं आपने गलती तो नहीं करी है, उसको आप सही कर सकते हैं। ठीक है, सात मिनट दिया गया for shorthand and immediately after dictation, और उसके बाद आपको डिक्टेशन करनी होगी।
and English, ठीक है, typing test with speed of 40 word per minute. आपकी जो टाइपिंग स्पीड होगी वो 40 वर्ड पर मिनट होगी, ठीक है। सेकंड, उसके बाद क्या होगा, इंटरव्यू हो जाएगा। जब ये आप क्लियर कर लेंगे तो आपका क्या होगा, इंटरव्यू हो जाएगा। अब बात करते हैं सिलेबस की कि क्या इसमें सिलेबस मांगा गया है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इंग्लिश ग्रामर की। तो इंग्लिश ग्रामर में स्पॉट एरर आएगी, फिल इन द ब्लैंक्स होगा। स्पॉटिंग एरर का मतलब है कि सेंटेंस पूरे देंगे, मतलब प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में जो भी होगा टेंस होगा और उसमें एरर होगी, का वो वर्ब से हो जाएगी, मॉडल से हो जाएगी या आर्टिकल से हो जाएगी, ठीक है, इससे रिलेटेड आपकी एरर होगी, ठीक। अच्छा, फिर बात करते हैं फिल इन द ब्लैंक्स, पैसे दे दिया गया, उसमें भरना होगा, ऑप्शन होगा तो उठा के आपको भरना होगा, ठीक है। Fill in the blank, synonym antonyms ये आपको रटने हैं। एस एन पब्लिकेशन की बुक ले लीजिए उससे रट लीजिए, एस एस सी की घटना चक्र वाली पूरी ले लीजिए उससे रट लीजिए, ठीक है। स्पेलिंग आपको खोजनी है, वर्ड दे दिया कोई भी दे दिया उससे आपको स्पेलिंग एरर खोजनी होगी, ठीक है। ठीक, स्पेलिंग हो गई, जैसे स्पेलिंग है S P E L I N G तो ई हटा देगा तो इसमें स्पेलिंग खोजनी होगी आपको सही। मिस मिस स्पेल्ड हो गए, वर्ड्स होंगे, ईडियम ईडियम और फ्रेजेस पूछा जाएगा आपसे, ठीक है। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आएगा, इम्प्रूवमेंट आएगा, इम्प्रूवमेंट ऑफ सेंटेंसेस होगा, एक्टिव एंड पैसिव वॉइस पूछा जाएगा आपसे, वॉइस ऑफ वर्ब्स होंगे, shuffling of sentences of parts होंगे, मतलब एक सेंटेंस दिया होगा छोटा सा और एक एंड में दिया होगा, ठीक है। बीच में क्या होगा, ए बी सी डी करके वर्ड वो दिए होंगे आपको, उसको सही फॉर्म में लगाने हैं और मैच कराने हैं, ठीक है, पूरा एक बनना चाहिए, ठीक। अच्छा, सफलिंग ऑफ वर्ड्स हो गया। ये जो टोटल इंग्लिश ग्रामर है वो 30 मार्क्स का आएगा आपका, ठीक। अब बात करते हैं सेकंड नंबर की, तो बेसिक कंप्यूटर साइंस का, ठीक, इसमें आएगा हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर्स पूरा होगा, ठीक है। फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर आएगा, हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर और फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर, यानी कि बिग बेसिक कंप्यूटर्स आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। एंड टर्मिनोलॉजी कंप्यूटर्स होंगे, ठीक है। अब्रीविएशंस हो गए, शॉर्ट फॉर्म आपके पूछ लिया जाएगा, ठीक है। आ, जैसे हो गया आपका रोम का हो गया, ए एल यू का हो गया, ऐसे करके रोम हो गया, ठीक है। रीड ओनली मेमोरी हो गई, ठीक है। A L U arithmetic logic unit, ऐसे करके आपके शॉर्ट फॉर्म पूछे जाएंगे, ठीक है। अच्छा, बेसिक हो गया, ये हो गया आपका अब्रीविएशन। बेसिक हार्डवेयर्स पूछ लिए जाएंगे, हार्डवेयर के सॉफ्टवेयर बेसिक पूछे जाएंगे, कीबोर्ड से रिलेटेड होगा, शॉर्टकट्स पूछे जाएंगे, ठीक है। कंट्रोल ही होता है ऐसे करके, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम पूछे जाएंगे, बेसिक पूछी जाएगी, बेसिक फंडामेंटल्स पूछा जाएगा, ठीक है।
ऑफ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे आपके, ठीक है, वर्ड एक्सेल से रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे, पावर पॉइंट से रिलेटेड क्वेश्चन बन जाएंगे आपके, इंटरनेट से रिलेटेड आएगा, टर्म्स आएंगे एंड सर्विसेज होगी, नेटवर्किंग से आपके क्वेश्चन बन जाएंगे एंड कम्युनिकेशन से आपके क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। रिटन टेस्ट भी जो आपका टेस्ट होगा वो सिर्फ मोड ऑन इंग्लिश में होगा, हिंदी में नहीं होगा, सिर्फ इंग्लिश में पूछा जाएगा। और ठीक है, एवरी रॉन्ग आंसर पे आपका निगेटिव रखी गई है, ठीक है। अगर क्वेश्चन आपका गलत है तो निगेटिव मार्किंग इसमें है। ये हो गया आपका पूरा मोड ऑफ सिलेक्शन। अब बात करते हैं कि कौन-कौन सी हमें बुक इंपॉर्टेंट है जो पढ़ें जिससे हमारा इसमें सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने इसमें लिख दिया है, दिखेगा नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है। इंग्लिश की जो सबसे अच्छी बुक है वो आप मिरर ऑफ कॉमन एरर ख़त्म कर लीजिए पहला। लू-, आ, उसके बाद आपको करना क्या है कि किरण, आ, किरण एसएससी की अजय कुमार सिंह की आप पूरी ख़त्म कर लीजिए, दो हो गई, ठीक है। यूथ कंपटीशन वाली एसएससी की है वो आप ख़त्म कर लीजिए, तीन पढ़ लिया आपका सफिशिएंट है, कोई भी बुक आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। फिर बात करते हैं कंप्यूटर के लिए, तो सबसे बिगनिंग बुक्स है वो लूसेंट और किरण पब्लिकेशन, दो बुक करनी है आपको ख़त्म। उसके बाद आ जाएगी यूथ कंपटीशन की वाली, ठीक है। सभी, अ, इंग्लिश फॉर्म में मिलती है, आप इन तीनों बुक को कायदे से पढ़िए, डेफिनेटली आपका कहीं से भी बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, ठीक है। ये ध्यान रखिए कि तैयारी करने से सबसे अधिक इंपॉर्टेंट आपके पास पीडीएफ होना चाहिए, उससे रिलेटेड आपको पढ़ना है, आपको वही पढ़ना जो आपके एग्जाम में आना, वो नहीं पढ़ना जो नहीं आना, ठीक है। ज़्यादा आपको पढ़ना नहीं है, पीडीएफ पूरा दे दिया गया, ये ये चीज़ें पूछी जाएगी, ये ये आपको पढ़ना है, ठीक है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर लगा लीजिए, डेफिनेटली आपका जो, क्योंकि इस तरीके के एग्ज़ाम में जिसका स्किल अच्छा होता है, ठीक है, उसका रिटर्न ख़राब हो जाता है, ठीक, रिटर्न अच्छा नहीं होता। तो अगर स्किल आपका अच्छा है तो रिटर्न पे आप फोकस कर लीजिए और डेफिनेटली आपका इस एग्ज़ाम में हो जाएगा, ठीक। और प्रीवियस ईयर पे खूब जितने जो भी आप पढ़िए उसको डे बाय डे रिवीजन करिए, ठीक। अगर आप रिवीजन नहीं कर रहे हैं, सिर्फ मेहनत ही कर रहे हैं तो समझ लीजिए तब गड़बड़ है, ठीक है। आपको जो भी जितना भी आप पढ़िए उसको ज़रूर से ज़रूर रिवीजन करिए और प्रीवियस, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आपको ज़रूर से ज़रूर लगाने। इसके बाद अगर कोई डाउट है आपको इससे रिलेटेड तो वो मेरे से आप पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली हर क्वेश्चन का आंसर आपको दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.